तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बात को हम लोग सबसे पहले CM Punk and Drew McIntyre से। तो भाई इनका जो मैच हमें समर स्लैम में देखने को मिला वो सिर्फ पहला मैच था। मतलब इन्होंने बोला था कि हमारी फ्यूड खत्म हो जाएगी समर स्लैम से, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा भाई। Bash In Berlin में इनका फिर से मैच होने वाला है। इसकी एक प्रीव्यू आपको मंडे नाइट रॉ में शायद मिल गई होगी। बेल्ट से अटैक करा था CM Punk ने मैकेंटायर के बैक पैंट, उसके बाद मैकेंटायर को जो स्कार्स पड़े हैं ना भाई, भयंकर वाले। कल मैंने आपको सारी बातें बताई है, लेकिन अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इनका Bash In Berlin में मैच होने वाला है वापस से। एंड एक नॉर्मल मैच नहीं गाइस, बल्कि स्टिपुलेशन वाला मैच होने वाला है। रसल प्योरिस्ट की अपडेट है यहाँ पे, इनका कहना है according to multiple sources within WWE, CM Punk versus Drew McIntyre in a strap match is planned for Bash in Berlin. इनका कहना है इनके सोर्सेज के according CM Punk versus Drew McIntyre ये वाला मैच प्लान्ड है Bash In Berlin के लिए। एंड एक नॉर्मल मैच नहीं लेकिन एक स्टिपुलेशन बेस्ड मैच होगा एंड ये मैच होगा स्ट्रैप मैच। इसका आइडिया हमें लग गया मंडे नाइट रॉ में, लोग इस चीज़ को स्पेकुलेट कर रहे थे एंड अभी यही चीज़ होने वाली है। तो अब क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि ये इनका सेकंड मैच होगा राइट, इसके बाद एक और मैच होना चाहिए, तीसरा मैच। तो यहाँ पे मोस्ट लाइकली CM Punk जीतेंगे। अब क्वेश्चन है कि दो मैचेस में एक तरीके से आप देखो तो स्टिपुलेशन ऑलरेडी हो गई, सेथ रॉलिंस गेस्ट रेफरी थे तो स्टिपुलेशन ना होके भी स्टिपुलेशन हो गई because उन्होंने सब अलाउ कर दिया एक तरीके से, एक तरीके से नो डिस्क्वालिफिकेशन मैच ही बन गया था। अब ये वाला मैच भी एक स्टिपुलेशन वाला मैच होगा Bash In Berlin में। एंड इसके बाद बैड ब्लड में अगर ये फिर से कंपीट करेंगे तो क्या वो भी एक और स्टिपुलेशन बेस्ड मैच होगा, यानी कि क्या वो एक हेल इन अ सेल मैच होगा, यानी बैक टू बैक स्टिपुलेशन वाले मैचेस, तीसरा मैच भी इनका वही होगा, ये देखना होगा। फिलहाल भाई CM Punk आने वाले हर एक मंडे नाइट रॉ के एपिसोड के लिए एडवर्टाइज्ड हैं इस महीने, तो वो देख के ही हमें लगा था कि भाई अगर इनको कंपीट नहीं करना होगा तो ये क्यों ही एडवर्टाइज्ड हैं। तो जी नहीं भाई, ये कंपीट करेंगे, इन्होंने झूठ बोला था, इवन मैकेंटायर ने भी झूठ बोला था कि इनकी फ्यूड खत्म हो जाएगी समर स्लैम में, फ्यूड नहीं खत्म हुई है एंड Bash In Berlin के बाद भी आपको कंटिन्यू होते हुए दिखेगी। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में एंड देख लेते हैं गाइस हम लोग मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप। एक अच्छा एपिसोड था, लोगों को भाई मजा आ रहा है आजकल मंडे नाइट रॉ स्मैकडाउन दोनों देखने में। तो मंडे नाइट रॉ का जो एपिसोड था ना भाई, इसकी व्यूअरशिप निकल के सामने आई है। व्यूअरशिप है 1.890 मिलियंस अप्रॉक्स आप कह सकते हो 1.9 मिलियंस, यानी कि बहुत मैसिव व्यूअरशिप है। साथ में अगर हम लोग पहले घंटे की बात करें तो बताया जा रहा है the first hour of Monday Night Raw this week average 2.040 million viewers, first time occurrence since the Raw after WrestleMania 40। कहा जा रहा है कि ये जो मंडे नाइट रॉ था इसकी व्यूअरशिप तो चलो बहुत मैसिव आई, लेकिन अगर आप स्पेसिफिकली पहले घंटे की बात करोगे ना तो उसकी व्यूअरशिप इतनी मैसिव है कि ये रेसलमेनिया 40 के बाद पहली बार हमें देखने को मिला है। 2.040 मिलियन व्यूअर्स भाई पहले घंटे के लिए आए थे एंड ये रेसलमेनिया 40 के बाद पहली बार हुआ है। सेगमेंट में कौन कौन था तो भाई Rhea Ripley, Dominik, Damian Priest and Liv Morgan. इनकी स्टोरी भाई बहुत पीक पे, तो ये थोड़ा सा एक्सपेक्टेड भी है, लेकिन आखिर इतना क्या मजेदार हो गया मंडे नाइट रॉ में भाई कि व्यूअरशिप इतनी मैसिव बढ़ गई। या तो ओलंपिक्स खत्म हुआ है लोग इसीलिए आ गए, मुझे यही लगता है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट करके बताना। I think most likely इसका आंसर यही होगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, फिर से एक बार हम लोग व्यूअरशिप की बात करेंगे, लेकिन इस बार हम लोग स्मैकडाउन की तरफ देखेंगे। एंड ये मैं आपको बता चुका हूँ वैसे, लेकिन भाई अभी एक ड्रामा हुआ है व्यूअरशिप को लेके, जब ब्रेकडाउन किया गया व्यूअरशिप का तब तो बताया गया ब्रेकडाउन करके कि स्मैकडाउन की जो व्यूअरशिप आई है ना, इसमें ROMAN Reigns के सेगमेंट में 2.36 मिलियन व्यूअर्स हमें देखने को मिले। And Cody Rhodes Kevin Owens का जो सेगमेंट था शो के स्टार्टिंग में, उसके लिए हमें ज़्यादा व्यूअर्स देखने को मिले। एंड ये मोस्ट व्यूड सेगमेंट था स्मैकडाउन का विद 2.49 मिलियन व्यूअर्स, यानी कि अप्रॉक्स 2.5 मिलियन व्यूअर्स। तो नंबर्स तो बहुत मैसिव हैं, रोमन से कंपेयर करोगे तो रोमन का सेगमेंट पीछे दिख रहा है। तो ये कैसे हुआ, अब ये कैसे हुआ वो तो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा डम्बनेस पर हंसते हैं लोगों की। लोगों को लगता है कि कोडी एंड केविन के सेगमेंट की वजह से ही 2.49 मिलियन की व्यूअरशिप आई है पहले इनके सेगमेंट में। भाई सीरियसली सीरियसली मतलब या तो इनको खुद से भी पता है कोडी फैंस को अंदर से कि भाई हम झूठ बोल रहे हैं, यानी तो रियली में भाई डम्बनेस की हद पार कर दी है। इनके ऊपर सोशल एक्सपेरिमेंट होना चाहिए कि इनका आईक्यू लेवल क्या है। मतलब एक सिंपल बात बताओ, कोडी अनडिस्प्यूटेड चैंपियन बने, उसके बाद स्मैकडाउन में आ गए, उसके बाद कोडी ने मेमोरेबल फ्यूड्स तो नहीं दी, लेकिन कोडी ने भाई चलो टाइटल डिफेंड करी एजे स्टाइल्स के साथ में, मल्टीपल सेगमेंट्स हुए भाई इनके केविन ओवेंस रैंडी ऑर्टन के साथ में, लेकिन कभी पिछले चार महीने में किसी भी सेगमेंट में कोडी ने मुंह तक नहीं देखा होगा 2.4 मिलियन का। लेकिन जैसे ही रोमन वापस आए कोडी के सेगमेंट की व्यूअरशिप 2.5 मिलियन आ गई। अरे भाई ऑब्वियस सी बात है, दिमाग वाली बात है। रोमन वापस आए, बहुत सारे लोगों को नहीं पता था कि रोमन शो को स्टार्ट करेंगे या एंड करेंगे। इवन कुछ लोग ये भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई क्या पता कोडी को इंटरप्ट करे रोमन, because solo Sikoa blood line आई थी वहाँ पे, तो ये भी एक्सपेक्टेड था। अगर कोडी के लिए व्यूअरशिप आती तो भाई पिछले चार महीने से ये व्यूअरशिप अचार डालने गई थी क्या, तभी आ जाती ना। रोमन के सेगमेंट में जो नंबर है भाई वो 2.10 से 2.36 मिलियन तक पहुंच गए, तो यानी कि ढाई लाख व्यूअर्स रोमन ने अपने साइड से ऐड करे उनके सेगमेंट में। तो ये समझ नहीं आ रहा मुझे कि आईक्यू लेवल क्या है लोगों का, क्या सोचते हैं क्या समझते हैं। या तो इनको भी पता है कि ये झूठ बोल रहे हैं, बस एक प्रोपागेंडा फैलाना है, या नहीं तो इनको खुद भी नहीं पता कि ये कितने डम्ब साउंड करते हैं ये सब बोलते हुए। रोमन के रिटर्न के बाद ही कोडी ने आउटड्रॉ कर दिया रोमन को। वाह, अरे कॉमन सेंस की बात है भाई, यूट्यूब पे रोमन आउटड्रॉ कर रहे हैं, हर जगह ROMAN REIGNS इनको आउटड्रॉ कर रहे हैं, तो लोगों को लगा होगा कि स्मैकडाउन को स्टार्ट करेंगे, किक ऑफ करेंगे रोमन। हर कोई रन डाउन, हर कोई लाइनअप नहीं देखता ना भाई कि कौन सा सेगमेंट कहाँ पे होने वाला है। तो सिंपल सी बात है, लोगों को लगा था रोमन स्टार्ट करेंगे, इसलिए लोगों ने देखा तो व्यूअरशिप काउंट हो गई कोडी के सेगमेंट में। अभी क्या सोचते हो भाई इसके बारे में कमेंट करके बताना। मतलब मैं देख रहा था कि लोग रोस्ट कर रहे थे ROMAN REIGNS को इसलिए कि भाई ये क्या ग्रेटनेस है, ये क्या ग्रेट ऑफ ऑल टाइम है, इसको तो कोडी ने आउट ड्रॉ कर दिया रिटर्न के बाद। अब पागल जैसी बात है भाई। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Triple H and Bron Breakker को लेके। तो भाई ब्रॉन ब्रेकर के अंदर ट्रिपल एच देखते हैं फ्यूचर, एंड एक्चुअली में देखते हैं फ्यूचर, इसे बोलने वाली बात नहीं है। ट्रिपल एच ने एक प्रॉपर ट्वीट करा भाई, सॉरी एक प्रॉपर ट्वीट करा ब्रॉन ब्रेकर के लिए, आप लोग देख सकते होंगे। बैक स्टेज फोटो है ब्रेकर के साथ में एंड कैप्शन लिखते हैं the future, यानी कि अचानक से पता नहीं ऐसा क्या हो गया ट्रिपल एच को। ब्रॉन ब्रेकर के अंदर फ्यूचर देख रहे हैं ट्रिपल एच एंड हम सब देख रहे हैं भाई। काफी सारे प्लान है सबके दिमाग में, सबको पता है कि आगे जाके इनका जॉन सीना के साथ मैच हो सकता है, मे बी ये आगे जाके भिड़ सकते हैं कुछ बहुत बड़े नेम से, मे बी हो सकता है पॉल हेमन इनको गाइड भी करेंगे, शायद ये पॉल हेमन गाय भी बन जाए आगे। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमें इनके लिए देखने को मिलती है। तो पॉल लेवेक यानी कि Triple H को भी सेम लगता है। कहते हैं द फ्यूचर यानी कि फ्यूचर है Bron Breakker. आप लोग अग्री करते हो, नहीं करते हो, क्या करते हो, कमेंट करके बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि ROMAN Reigns को लेके Paul Heyman ने कमेंट करा भाई ROMAN Reigns के ऊपर क्या होने वाला है रोमन का फ्यूचर। Paul Heyman कहते हैं कि देखो मैं तुमको इतना बता सकता हूँ कि अभी तुम्हें आगे जो भी चीज़ें देखने को मिलेगी ना भाई, इतनी मैसिव देखने को मिलेगी कि मैं यहाँ पे वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं कर सकता। मैं सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि हम लोग कुछ ऐसा करने वाले हैं जो कि पिछले चार साल के किए हुए वर्क को भी सेम में डाल देगा, यानी कि वो पिछले चार साल का किया हुआ वर्क कहीं भी नहीं टिकेगा इस वर्क के आगे जो कि हम लोग आगे करने वाले हैं। इनका कहना है कि अभी ये जो होने वाला है ना, रोमन का रिवेंज टूर बोल लो या फिर रोमन का रिटेल रिटेलिएशन पीरियड बोल लो, ये जो भी होने वाला है ना भाई, ये इतना अमेजिंग होगा कि तुम लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं करा है। एंड देखो कि अभी आगे आगे होता है क्या। ये इनका जो कहना है ना भाई कि ये पिछले चार साल इन्होंने जो भी करा है ये उससे भी ग्रेटर होने वाला है। तो बिलीव मी ये सच बोल रहे हैं। Paul Heyman भाई इससे सिर्फ बोलने के लिए या फिर हाइप करने के लिए नहीं बोलते हैं, उनकी कई हुई बातें सच होती है। एंड ऐसा कई बार हमने देखा है, ये कह रहे थे कि ब्लड लाइन की सेकंड इनिंग है या थर्ड इनिंग है, ऐसा कहते कहते ब्लड लाइन की स्टोरी एक्चुअली में इंटरेस्टिंग होते गई। तो Paul Heyman कह रहे हैं तो इनको सब पता है भाई, ये इनका क्रिएटिव इनपुट है। तो बिल्कुल आप आराम से भाई रिलैक्स होकर बैठ सकते हो, because cinema अभी आपको मिलने वाला है। फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए बस ये कुछ अपडेट्स थी। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।